क्या आप भी शुरू करना चाहते हैं flex printing business, लेकिन इसके बारे में आप सबको ये जानकारी नहीं है कि इसमें टोटल खर्चा कितना आएगा, इस मशीन के साथ में और क्या क्या इक्विपमेंट चाहिए होता है, क्या क्या सामान चाहिए होता है, इस बारे में जान लेना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने सोचा कि आप सबके लिए क्यों ना एक flex printing business के ऊपर में एक वीडियो बनाकर दिखाया जाए और जिसमें पूरी डिटेल्स में समझाया जाए कि मशीन के साथ में आपको क्या क्या सामान चाहिए और फ्लेक्स मशीन के लिए कितने फुट कमरे की ज़रूरत होती है और उसके बाद में जगह कैसी होनी चाहिए और कितनी बड़ी जगह की ज़रूरत पड़ेगी और उसके बाद में इस मशीन के साथ साथ में क्या क्या सामान चाहिए, कौन कौन सा इसके साथ में इक्विपमेंट चाहिए और इसमें कंप्यूटर कितने यूज होंगे और किस सॉफ्टवेयर की जानकारी होनी चाहिए, हमें कंप्यूटर ऑपरेट करने के लिए कौन कौन से सॉफ्टवेयर चलाना ज़रूरी है इस मशीन के लिए। तो flex printing business के लिए आप सबको इसमें पूरी डिटेल्स में बताया गया है और सब कुछ A to Z आपको इसमें जानकारी मिलेगी। तो आप हमारे साथ बने रहिए पूरी वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रेम, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel M Tech smart print ideas में। तो देरी न करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और कुछ नया सीखते हैं।
आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं flex printing किसे कहते हैं। वैसे बहुत से लोगों को पता भी होगा और बहुत ऐसे होंगे जो नए होंगे, आज पहली बार वीडियो देख रहे होंगे या पहली बार फ्लेक्स के बारे में सुन रहे होंगे, तो शायद उनको इसके बारे में जानकारी नहीं होगी। तो चूँकि हमें सब कुछ A to Z बताना है शुरू से लेकर लास्ट तक, तो इसमें बताना ज़रूरी कि फ्लेक्स कहते किसे हैं। तो अगर आपको जानकारी है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं जानकारी है तो मैं आप सबको उसकी पहचान बता देता हूँ कि flex printing किसे कहते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि दुकानों में या ऑफिस में बोर्ड लगा हुआ होता है, तो अक्सर क्या होता है कि फ्लैक्स जो प्रिंटिंग होती है उसी फ्लैक्स को प्रिंट करके और उसी फ्लैक्स से फिर उसका बोर्ड बना दिया जाता है। उसके बाद उसका बोर्ड बनकर तैयार हो जाता है, फिर वो दुकानों में लगा दिया जाता है। और या फिर आपने देखा होगा कि जब हमारे शहरों में या फिर गांव में कोई इलेक्शन होता है, जब कोई चुनाव होता है, तो उसमें भी अक्सर लोग बोर्ड बनवाकर उसको फ्रेम बनवाकर उसको लगा देते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि जो ऐड होता है, जो प्रचार किया जाता है, तो फ्लेक्स प्रिंट करते हैं और फिर उसका बोर्ड बना दिया जाता है। और वो साइज़ उनके ऊपर डिपेंड करता है कितने साइज़ का बनवाएंगे, उसको फिर बना करके लगा दिया जाता है। और या फिर रस्सी के सहारे उसको बांध करके ऊपर से दो साइड में उसको छेद करते हैं और एक होल बना करके उसमें रस्सी लगाई जाती है और फिर रस्सी के सहारे उसको लटका दिया जाता है। तो वो भी एक बोर्ड का काम करता है। और जो फ्लैक्स होता है, ये जब प्रिंट होता है तो ये बिल्कुल कलरफुल प्रिंट होता है। आप चाहें तो इसमें अपनी फ़ोटो के साथ साथ जैसे भी फ़ोटो जितना चाहें उतना कलर एक बार में प्रिंट कर सकते हैं। अब हो सकता है कि आप सोच रहे होंगे कि फ्लैक्स जो प्रिंट होता है वो किस मटेरियल के ऊपर में प्रिंट होता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि फ्लैक्स मीडिया मटेरियल आता है जिसका नाम होता है फ्लैक्स, उसको फ्लैक्स बैनर बोलते हैं, फ्लैक्स मीडिया बोलते हैं। तो ये फ्लैक्स मीडिया के नाम से मटेरियल आता है जो कि अलग अलग साइज़ के हिसाब से रोल आता है। इसकी क्वालिटी कई प्रकार की आती है, जिसका रेट क्वालिटी के अनुसार रहता है और इसका रेट डिफरेंट होता है।
और ये प्रिंट के बाद उसी मीडिया की क्वालिटी के अनुसार इसका रेट भी कस्टमर को दिया जाता है। अगर आप भी लगाना चाहते हैं फ्लेक्स मशीन तो इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। आपने फ्लेक्स के बारे में समझ लिया, फ्लेक्स के बारे में जान लिया कि फ्लेक्स किसे कहते हैं, और अब आगे हम जानेंगे मशीन के बारे में और इससे कॉस्टिंग के बारे में। तो चलिए अब हम जान लेते हैं फ्लेक्स मशीन लगाने के लिए किस किस सामान की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि इतनी डिटेल्स में यूट्यूब पर फ्लेक्स मशीन लगाने के बारे में किसी ने अभी तक नहीं बताया है और ना ही इतनी डिटेल्स की वीडियो यूट्यूब पर अवेलेबल है। इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप सबको एक डिटेल्स वीडियो बनाकर दूँ फ्लेक्स के बारे में, जिससे कि आप सब भी अगर फ्लेक्स मशीन लगाना चाह रहे हैं तो आप सबको पूरी जानकारी मिल जाए। अगर आप मशीन लगाने के इच्छुक हैं तो आपको मशीन लगाने से पहले मशीन के लिए जगह की व्यवस्था करना है और इस मशीन के लिए कम से कम 10 बाई 15 फीट का कमरा होना ज़रूरी है, लेकिन 10 बाई 15 कम से कम होना चाहिए। अगर इससे कम होगा तो मशीन सही से सेट नहीं हो पाएगी। वैसे इस मशीन के लिए 12 बाई 18 का कमरा सबसे अच्छा रहता है और अगर इससे भी बड़ा हो तो और भी अच्छी बात है। ये तो हुई कमरे की बात। अब चलते हैं मशीन की तरफ और जानते हैं मशीन के साथ साथ और क्या क्या सामान चाहिए। तो सबसे पहले आपको मशीन लेना है जो कि flex printing machine के नाम से आती है। और flex printing machine जो होती है इसका ब्रांड कई प्रकार का आता है, कई कंपनियां हैं। तो flex printing machine ब्रांड आप अपने अनुसार ले सकते हैं, जो आपको सूटेबल लगे, जो अच्छे लगे वो ब्रांड आप ले सकते हैं। तो पहले नंबर पर आ गई फ्लेक्स मशीन और दूसरे नंबर पर आता है आपके लिए सॉल्वेंट बेस्ड इंक हो जाएगा। जैसे कि मशीन आप लेंगे तो जाहिर सी बात है कि मशीन चलाने के लिए हमारे को इंक की ज़रूरत पड़ेगी, तो दूसरे नंबर पर सॉल्वेंट बेस्ड इंक लेंगे। और तीसरे नंबर पर चाहिए फ्लेक्स बैनर मीडिया रोल, क्योंकि अगर आपके पास में बैनर मीडिया रोल नहीं रहेगा तो आप उसके ऊपर फ्लेक्स प्रिंटिंग नहीं कर पाएंगे। तो हमने यहाँ पर तीन चीज़ जान लिया है कि क्या क्या चाहिए। और अब चलते हैं हम आगे चौथे नंबर पर, हमें चौथा क्या चीज़ चाहिए। तो चौथे नंबर पर हम आएंगे, यहाँ पर आपको मशीन चलाने के लिए चाहिए ऑनलाइन यूपीएस। ऑनलाइन यूपीएस क्यों लगता है वो भी मैं आप सबको बताऊंगा अभी आगे। और उसके बाद में हम चलते हैं पाँचवें नंबर पर। तो पाँचवें नंबर पर हमारे को इलेक्ट्रिक अर्थिंग रॉड चाहिए होता है, जो कि मशीन में लगाया जाता है, वो भी मैं आपको भी आगे बताऊंगा। और उसके बाद में छठे नंबर पर है दो कंप्यूटर चाहिए हमारे को, क्योंकि फ्लेक्स मशीन चलाने के लिए हमारे को दो कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ेगी। और ये दो कंप्यूटर क्यों लगेगा हमारे को, ये मैं आगे बात करूंगा इसके बारे में, अभी आप सबको मैं आगे बताऊंगा इसके बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं कि जो मैंने दो कंप्यूटर बताया, तो आप शायद सोच रहे होंगे कि दो कंप्यूटर किस लिए आपको यहाँ पर लेना पड़ेगा, ये जान लेना आपको बहुत ज़रूरी है। तो एक कंप्यूटर होगा मशीन के साथ कनेक्ट रहता है जो कि प्रिंट कमांड देने के लिए, और दूसरा कंप्यूटर होता है डिजाइन करने के लिए।
flex printing business के लिए आपको corel ड्रा की और फ़ोटोशॉप की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इन दोनों के बिना आपकी जो मशीन है वो बढ़िया से नहीं चल पाएगी। क्योंकि corel ड्रा होगा उससे मशीन ऑपरेट होती है और डिज़ाइनिंग के भी काम आता है, और फ़ोटोशॉप के लिए तो डिज़ाइनिंग की ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी, क्योंकि फ़ोटो एडिटिंग फ़ोटोशॉप में ही होगी। तो इसलिए आपको फ़ोटोशॉप की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है और corel ड्रा की ज़रूरत है इसमें। अब आप सोच रहे होंगे कि मशीन के बारे में बता दिया, सामान के बारे में बता दिया, लेकिन खर्चा कितना आएगा इसके बारे में कुछ नहीं बताया। तो अब हम बात कर लेते हैं सामान के प्राइस के बारे में और जान लेते हैं फ्लेक्स बिजनेस शुरू करने में हमें टोटल कितना खर्चा आएगा। सबसे पहले 10 फीट मशीन की कीमत हम जान लेते हैं। जो फ्लेक्स मशीन आएगी उसकी कीमत क्या होगी वो हम जानेंगे। तो ये 4 हेड वाली हम बात करेंगे मशीन की, क्योंकि इसके हेड भी अलग अलग आते हैं, लेकिन कम से कम आपको 4 हेड वाली मशीन लेनी पड़ेगी। तो जैसे मैंने बताया ब्रांड भी बहुत सारे हैं, तो ब्रांड के हिसाब से आप कोई भी मशीन लेंगे, लेकिन सभी ब्रांड का जो कीमत है वो अलग अलग है, सभी कंपनियों का प्राइस अलग अलग है। तो मैंने कई कंपनियों से बात किया तो किसी ने मुझे 6 लाख रुपए बताया और किसी ने 6.5 लाख, किसी ने 6,25,000, किसी ने 7 लाख। तो इसी हिसाब से अलग अलग इनका रेट है मशीनों का। अब हम यहाँ पर 6 लाख रुपए मान कर चलेंगे। 6 लाख की मशीन होगी, प्लस जीएसटी होगा, प्लस ट्रांसपोर्टेशन होगा। 6 लाख को अगर हम 18% से जीएसटी निकालते हैं तो 1,08,000 रुपये जीएसटी बनता है। लेकिन अगर आप जीएसटी बचाना चाहते हैं तो बिलिंग कम का भी करा सकते हैं। जैसे कि अगर आप 6 लाख की मशीन ले रहे हैं और सोच रहे हैं कि जीएसटी बचा लूँ, तो आप सिर्फ 2 लाख का बिलिंग करा लीजिए, तो उसमें आपका खर्चा कम आएगा। लेकिन अगर आप जीएसटी बचाना चाहते हैं तो बिलिंग कम करा सकते हैं, वरना आप पूरी कीमत का बिल ले सकते हैं और उसमें आपको पूरा जीएसटी भी देना पड़ेगा। फिर अगर आप 2 लाख का बिल बनाते हैं तो जीएसटी आपको 36,000 देना होगा, और अगर आप 6 लाख का बिल बनवाते हैं तो फिर आपको 1,08,000 जीएसटी देना होगा। तो हम यहाँ पर देख लेते हैं पहले, अगर आप 2 लाख का बिल बनवाते हैं तो 36,000 रुपये हमारा जीएसटी बना 18% के हिसाब से, प्लस मशीन का प्राइस हुआ 6 लाख। तो हम दोनों को अगर टोटल करेंगे तो 6 लाख प्लस 36,000, तो 6,36,000 हुआ। प्लस आपके एरिया के हिसाब से आपका ट्रांसपोर्टेशन होगा, जो कि आप एरिया के अनुसार पता कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आप सबको ट्रांसपोर्ट का खर्चा नहीं बता सकता, क्योंकि आप पता नहीं किस एरिया से मशीन ख़रीदना चाह रहे हैं और कहाँ मंगवाना चाह रहे हैं, तो क्योंकि एरिया के हिसाब से खर्चा डिफरेंट होता है, तो यहाँ पर मैं आप सबको ट्रांसपोर्ट का खर्चा नहीं बता सकता। ये आप अपने एरिया में पता कर सकते हैं, जब जिस टाइम आप मशीन खरीदेंगे तो वहाँ पर कंपनी वाले खुद ही बता देंगे आपको। और अब चलते हैं हम पूरे बिलिंग पर। अगर आप 6 लाख की मशीन लेते हैं और पूरा बिल लेते हैं आप, तो जीएसटी पूरा देते हैं, तो उसमें आपको 1,08,000 रुपये जीएसटी देना पड़ेगा। यानी कि 6 लाख की मशीन हुई प्लस हम 1,08,000 रुपये दे रहे हैं जीएसटी, तो 7,08,000 की मशीन हो जाएगी आपकी, प्लस ट्रांसपोर्ट का खर्चा आपका अलग से होगा इसमें।
तो जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि सभी कंपनी का रेट अलग अलग होता है। कोई कंपनी 6 लाख प्लस जीएसटी के साथ देता है, तो कोई 6,25,000 प्लस जीएसटी, कोई 6,50,000 प्लस जीएसटी, कोई 7 लाख प्लस जीएसटी के साथ देता है। और इससे भी ज़्यादा की काफ़ी मशीनें हैं जो कि 10 लाख, 12 लाख, 15 लाख की मशीनें हैं, लेकिन मैं आप सबको स्टार्टिंग रेंज बता रहा हूँ। हाँ, इसके बाद में अगर कोई आप सेकेंड हैंड मशीन लेते हैं, जैसे कि क्या करते हैं कंपनी वाले, वो पुरानी मशीनें उठा लेते हैं तो उसकी बॉडी रखते हैं पुरानी और उसको फिर उसमें नया बोर्ड वगैरह डाल देते हैं, उसमें किट नया लगा देंगे, मदरबोर्ड नया लगा देंगे और हेड वगैरह नया लगा कर दे देते हैं, तो वो मशीन आपको सस्ती मिल जाती है। वो मशीन आपको 3.5 लाख के आसपास की मिल जाएगी। लेकिन अच्छा होगा कि आप नई मशीन लें, वो सबसे अच्छा रहेगा। तो आपने मशीन के रेट के बारे में जान लिया और देख लिया कि मशीन कितने की आएगी। अब आगे हम चलते हैं इसके नेक्स्ट स्टेप पर। तो दूसरे नंबर पर हम ऑनलाइन यूपीएस के बारे में समझ लेते हैं और जान लेते हैं इसका प्राइस क्या पड़ेगा। ऑनलाइन यूपीएस का प्राइस भी डिफरेंट डिफरेंट है, कंपनी के हिसाब से अलग अलग प्राइस है इसका। तो ये आपको 50 से 60 हज़ार रुपये के बीच में पड़ेगा। कोई यूपीएस आता है तो ये 50,000 का है, कोई 55,000 का, कोई 60,000 का है। तो ये ऑनलाइन यूपीएस थोड़ा महंगा आता है, इसलिए 50 से 60 हज़ार रुपये का पड़ेगा। और इसका जो यूज है ये भी मैं आपको बता दूं, ये ऑनलाइन यूपीएस यूज किस लिए किया जाता है ये जानना बहुत ज़रूरी है। कभी कभार क्या होता है कि जो हमारी प्रिंटिंग चल रही होती है, मशीन चल रही होती है, प्रिंट कमांड दिया होता है हमने, तो बीच में लाइट चली जाती है। तो क्या होता है कि जो आपकी प्रिंटिंग, जैसे कि मान लीजिए आधी प्रिंटिंग हुई है और आधी बची हुई है, तो अगर लाइट चली जाती है तो फिर मशीन जब बंद होती है जहाँ से, फिर वहीं से दोबारा स्टार्ट होती है, तो वहाँ से नहीं चलती है, वो शुरू से फिर चलने लग जाती है। जैसे कि आपने 10 बाई 10 का प्रिंट कमांड दिया हुआ है और प्रिंट आपकी चल रही है, तो आपकी प्रिंटिंग जो इसमें 10 में से 5 फीट प्रिंट हो गई है और आपकी मशीन में ऑनलाइन यूपीएस नहीं लगा हुआ है। तो जैसे लाइट जाएगी तो मशीन आपकी रुक जाएगी वहीं पर, और जैसे ही लाइट आएगी तो फिर आपका जो प्रिंट कमांड दिया हुआ 10 बाई 10 का, ये फिर शुरू से प्रिंट होने लग जाएगा। जो आपका आधा प्रिंट हुआ है वो आधी प्रिंटिंग आपकी बेकार हो जाएगी। और अगर आपके पास में ऑनलाइन यूपीएस लगा हुआ मशीन में, तो जहाँ से लाइट जाएगी तो वहीं से प्रिंटिंग आपकी स्टार्ट रहेगी, यानी कि मशीन रुकेगी नहीं। तो वहाँ पर क्या होगा कि अगर लाइट आपकी चली जाती है तो फिर वो ऑनलाइन यूपीएस के सहारे से वो मशीन चलती रहेगी और आपकी पूरी प्रिंटिंग वहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी और मशीन में भी कोई प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी, आपकी मशीन बिल्कुल सेफ़ रहेगी। अगर आप ऑनलाइन यूपीएस लगाते हैं तो इसमें फिर लाइट जाने से कोई ख़तरा नहीं रहता, कोई दिक्कत नहीं रहती, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। इसमें क्या होता है कि अगर आपका ऑनलाइन यूपीएस लगा होता है तो अगर लाइट चली जाती है मान लीजिए आपका प्रिंट करने के टाइम पे, तो फिर ये मशीन बंद नहीं होती है, फिर मशीन उसी रनिंग में चलती रहती है। आपका जो प्रिंट होता है, जैसे कि मान लीजिए 10 बाई 10 का आपने प्रिंट कमांड दिया हुआ है और 5 फीट प्रिंट हुआ है और लाइट चली गई, तो मशीन आपके यहाँ पर बंद नहीं होगी जब तक ये पूरी प्रिंट नहीं हो जाएगी। यानी कि ऑनलाइन यूपीएस जो है वो पूरा पूरा बिजली का काम करता है, बिल्कुल इलेक्ट्रिक का काम करता है। तो ये मशीन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, इसको लगाना बहुत ज़रूरी है।
और इसके बाद में अब बात आती है इलेक्ट्रिक अर्थिंग रॉड की। इलेक्ट्रिक अर्थिंग रॉड जो है ये आपको लगभग 15,000 की पड़ेगी। और इसको इसलिए लगाना ज़रूरी है क्योंकि कहीं कहीं पर क्या होता है कि जो लाइट होती है कम ज़्यादा होती है, तो उसमें जो मशीन का मदरबोर्ड होता है वो फूकने का डर होता है, इसलिए वहाँ पर इलेक्ट्रिक अर्थिंग रॉड लगाई जाती है, जिससे कि मशीन में जो अर्थिंग है वो पूरी मिलती रहे। अगर लाइट कम ज़्यादा हो तो फिर वहाँ पर वो कवर कर लेगा और मशीन में झटके नहीं आएंगे। अगर आपकी अर्थिंग रॉड नहीं रहेगी तो उसमें क्या होगा कि अगर लाइट कम ज़्यादा होगी तो वहाँ पर झटका लगेगा और फिर वो बोर्ड फूक जाएगा, मशीन ख़राब हो जाएगी। हेड भी आपके ख़राब हो सकते हैं, उसमें हेड भी ख़राब हो जाता है। तो इसलिए आपको यहाँ पर इलेक्ट्रिक अर्थिंग रॉड लगाना बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद में यहाँ पर बात अब आती है दो कंप्यूटर की। तो दो कंप्यूटर का जो रेट है, मान लीजिए अगर आप ज़्यादा महंगा कंप्यूटर नहीं लेना चाहते हैं तो आप सस्ते वाले ही ले लीजिए, 20-20 हज़ार का मान लीजिए, 20-20 हज़ार में भी मिल जाता है, जिससे कि डिज़ाइनिंग भी हो सकती है और मशीन भी उससे आराम से चल जाएगी। तो दो कंप्यूटर आपका 20-20 हज़ार का हुआ, 40,000 रुपये का कंप्यूटर हुआ। और उसके बाद फिर अब आती है बात फ्लेक्स बैनर मीडिया का। तो मान लीजिए हम इसको बहुत ज़्यादा अगर मटेरियल नहीं लेते हैं तो इसको हम 10,000 का ले लेते हैं, सीधा सीधा इसका एवरेज लगा लेते हैं 10,000 रुपये, जो कि हम फ्लेक्स बैनर मीडिया ले लेंगे। और उसके बाद में अब बात आती है इंक। इंक का रेट अलग अलग है, जो कि 300 रुपये पर लीटर के हिसाब से स्टार्ट है और ये 350 भी है, 375 भी है, 325 रुपये पर लीटर भी है। तो आपको ये 300 रुपये में बढ़िया इंक भी मिल जाती है, ऐसी बात नहीं है। जो 300 रुपये लीटर इंक होती है ये भी अच्छी चलती है। और ये आपको 275 रुपये तक भी मिल जाती है, लेकिन 300 रुपये वाली जो इंक होती है वो भी ठीक होती है। इसको यूज करना ज़्यादा अच्छा है क्योंकि सस्ता भी है, अच्छा भी है। तो हम बहुत ज़्यादा नहीं, इसको हम 5 लीटर के हिसाब से अगर इंक लेते हैं, मान लीजिए एक कलर हम लेते हैं 5 लीटर और हम ये 4 इंक लेंगे, यानी कि सियान, मजेंटा, येलो और ब्लैक, 4 इंक, क्योंकि 4 कलर में अक्सर जो है 4 इंक यूज होती हैं CMY के। और हम एक कलर लेंगे 5 लीटर, यानी कि अगर हम 5 लीटर कलर ले रहे हैं तो 4 का इंक 5 × 4 करेंगे तो ये 20 लीटर इंक हो जाएगी टोटल हमारी। और 20 लीटर इंक को अगर हम 300 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे जो इसका रेट आएगा ये 6000 रुपये का इंक हो जाएगा। उसके बाद में अब इसको हम टोटल करके देख लेते हैं। तो अब हम यहाँ पर 6 लाख की मशीन जोड़ेंगे और हमें यहाँ पर पैसा बचाना है क्योंकि हम बिजनेस नया स्टार्ट कर रहे हैं, तो हमारे को पैसा बचाना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सिर्फ जो हम GST देंगे वो सिर्फ 2 लाख रुपए का GST देंगे। 6 लाख मशीन का रेट हुआ और 2 लाख की बिलिंग कराएंगे और 2 लाख की GST बनेगी तो 36,000 GST हुआ। तो 6 लाख प्लस 36,000 GST। तो अब हम इसको टोटल करते हैं। मशीन हुई 6 लाख की और GST 36,000 और उसके बाद में फिर ऑनलाइन UPS हुआ 60,000 का और उसके बाद में फिर अर्थिंग रॉड जो हमारे को लगानी है ये 15,000 का। और उसके बाद में हमें 2 कंप्यूटर लेना है, तो 2 कंप्यूटर का दाम हुआ यहाँ पर 40,000।
इसके बाद में फ्लेक्स 10,000 और इंक 6,000, सारा टोटल करते हैं तो हमारा ये 7,67,000 रुपये होता है।
और इसके बाद में आपका ट्रांसपोर्ट चार्ज रहेगा, उसको आप अपने एरिया के हिसाब से जोड़ सकते हैं कितना लगेगा। तो उम्मीद करता हूँ आप सबको आइडिया लग गया होगा, आप पूरी तरह से समझ गए होंगे कि फ्लेक्स प्रिंटिंग स्टार्ट करने के लिए कितना पैसा चाहिए और इसको कैसे स्टार्ट करना है और फ्लेक्स प्रिंटिंग किसे कहते हैं और इसमें क्या क्या सामान लगते हैं, इसको खोलने के लिए किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। तो आप सब कुछ समझ गए होंगे। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आइए हम यहाँ पर एक वीडियो के माध्यम से देखते हैं मशीन कैसे चलती है, ये रनिंग में कैसे लगती है और कैसे प्रिंट करती है, ये भी आपको देखना ज़रूरी है। मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा। और मैंने मशीन के पास में इसलिए वीडियो नहीं बनाया क्योंकि वहाँ पर आवाज़ आती है तो आप कुछ समझ नहीं पाएंगे, इसलिए मैंने इस तरह से वीडियो बनाया। और लास्ट में आपको मैं दिखा रहा हूँ कि रनिंग कैसे होती है, मशीन कैसे प्रिंट करती है। तो इस तरह की ये मशीन होती है और ऐसे प्रिंट होता है इसमें, आप इसको देख सकते हैं। और अगर आपको लगे कि हाँ आपके लिए फ़ायदेमंद मशीन है, आपके पास में ऐसा काम होगा, इस टाइप का काम निकलेगा, तो आप बेफिक्र होकर ये मशीन लगा सकते हैं और इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं।